जिहां नमस्कार दोस्तों मैं आप सब का वहीं चीर परीचिक दोस्त आप लोग हर रोज हमसे एक नए नुश्खे सुनते आ रहे हैं इसके लिए शुक्रिया हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें अगर आपको अच्छा लगता है तो जिहां दोस्तों आज हम आपके लिए जो औशद ही लेकर आए हैं उसका नाम है खजूर जिहां पोशक तक्तों से भरपूर खजूर खजूर एक गर्म तासीर का फल है इसलिए शीत काल में सुबह शाम दो तीन खजूर को घी में भून कर या फिर दूद में उबालकर नियमित खाएं उपर से इलाइची श daat से सतर प्रतिर्शत तक शरक्रा होती है जो गन्य की चीनी की अपिक्छा बहुत पौश्टिक गुंकारी वस्तु है खाने में तो खजूर बहुत स्वादिश्ट होती है सेहत की दृष्टी से भी अब बहुत कुनकारी होती है इसके अलावा पिभिन वीमारियों में भी खजूर का सेवन बहुत लाब पहुंचाता है दोस्तों आईए हम जानते हैं खजूर के कुछ गुणों के बारे में कमजोरी जिहां खजूर 200 ग्राम चिलगोजा गिरी 60 ग्राम बदाम गिरी 60 ग्राम काले चने का चुन दोसो चालिस ग्राम गाई का घी 500 ग्राम दूध 2 लिटर और चीनी अगूड 500 ग्राम इन सब का पाक बना गर 50 ग्राम प्रती दिन गाई के दूध के साथ खाने से हर प्रकार की शारीरिक और मानसिक कमजूरी दूर होती है दोस्तों बिस्तर पर पिसाब जी हाँ, अगर आपको बिस्तर पर ही पिसाब हो जाता है तो छुहारे खाने से पिसाब का रोग दूर होता है बुढ़ापे में पिसाब बार-बार आता है इससे भी निजात दिलाता है इसके साथ साथ मधुमे मधुमे के रोगी जिनके लिए मिठाई चीनी द्यादी वरजित है सिमित मात्रा में खजूर का इस्किमाल कर सकते हैं खजूर में वो अउगुन नहीं है जो गन्ने वाली चीनी में पाय जाते हैं पुराने घाओं के लिए खजूर की गुठली को जला कर भस्म बना लें घाओ पर इस भस्म को लगाने से घाओ भर जाते हैं आँखों के रोग खजूर की गुठली का सुर्मा आँखों में डालने से आँखों के रोग दूर होते हैं खांसी, छुहारे को घी में भून कर दिन में दो-तिन बार सेवन करने से खांसी और बलगम में रहत मिलती है जुएं, खजूर की गुठली को पानी में घीस कर सिर पर लगाने से सिर्क के जुएं मर चाते हैं दोस्तों मासिक धर्म चुहारे खाने से मासिक धर्म खुल कर आता है और कमर दर्द में भी लाब होता है दातों का गलना छुहारी खाकर गर्म दूद पीने से कल्शियम की कमी से होने वाले रोग जैसे दातों की कमजूरी हड्डियों का गलना इत्यादी रोग जाता है रक्त चांप कम रक्त चांप वाले रोगी तीन चर्क हजूर गर्म पानी में धोकर गुठली निकाल दें इन्हें गाय के गर्म दूद के साथ उबालें उबले हुए दूद को सुबह शाम पीएं कुछ ही दिनों में कम रक्त चांप से यानि की लोग ब्लड प्रेसर से आपको रहत में जाएगी कबज सुबह शाम तीन चुहारे खाकर बाद में गर्म पानी पीने से कबज दूर होते हैं हजूर का अचार भोजन के साथ खाया जाए तो अजियन रोग नहीं होता तथा मुह का स्वाद भी ठीक रहता है